कि लिए जो इटी जई एडवांस का एक्जाम दे रहे हैं उनके लिए है यह कैसे जॉइन कर सकते हैं आपको यूटुब चैनल पर जाना है वहां पे जॉइन बटन है मेंबर्सिप लेना यूटूब का आप मेंबर्सिप लोग है तो मैं इस चैनल इस पूर्स को जॉइन कर सक नहीं आपको शिखाने की मेरी होगी तो आप जाइन कर सकते हैं यूटूब के मेंबर्सिप प्रोग्राम के तुरू जाइन बटन पर क्लिक शुरू करें फिर ठीक है आज है ना आज हम पढ़ रहे हैं basically reduction of alkyne पिछ्दी क्लास में क्या बढ़ा था हमने hydrogen of alkyne आज हम पढ़ करते हो इन calcium carbonate और lead acetate of quinoline की presence में इस पूरे को बोलते हैं लिल्लाड कैटलिस्ट वो कई बार हम सौट में लिख देंगे PD calcium carbonate और अंडेस्टूड है कि lead acetate रहेगा क्यूनलीन भी रहेगा तो अगर आप यह reagent add करते हो और साथ में क्या यूट करोगे आप H2 S2 plus 5% of palladium calcium carbonate lead acetate and quinoline तो इससे क्या बनेगा हमारा सिसल्की इसको बोलते हैं लिल्लाड कैटलिस्ट और प्रोड बनता है सिसल्की इसको बोलते हैं one of the best method for preparation of सिसल्कीन, सिसल्कीन मराने का यह best method अपने इसलिबस में ठीक है और अगर आपने यूज किया ना sodium और lithium liquid ammonia liquid ammonia या फिर lower molecular weight alcohol भी यूज करते हैं basically sodium और liquid ammonia अगर आप यूज करते हो तो इससे क्या बनता है और इस reaction को क्या बोलते है बर्च रिडक्शन तो बर्च क्या बनाता है रास लिलाड क्या बनाता है और लिलाड सिस नहीं बनाता है सिस को बनाने का best method है इस reaction में दो खास बात है एक तो सिस अच्छे से amount में बन रहा है दूसरी एक और खास बात यह है कि further reduction इसके stop हो गए होना क्या चाहिए था कि अगर मालो को अलकाइन से अलकीन से आगे क्या बनना चाहिए था लेक्शन यहां स्टॉप हो जाती है इन परेंस ऑफ लिलाड कैटलिस्ट वह अपन समझेंगे ठीक है अब सब्सक्राइब यह जो बन रहे हैं यह दोनों क्या है हमारे जोमेट्रिकल आईसोमर भी है और डाइस्ट्रिम भी है तो पहले तो आप यह नोट करके लिख लो दियार जोमेट्रिकल आईसोमर दाइस्ट्रिम अच्छा अच्छा पैलेडियम कैल्सिम काबनेट का मतलब क्या पैलेडियम डिपोजिट ऑन दा कैल्सियम काबन पॉइजन विद लेड और सुलफर मैंने यह लेड लिखा है सुलफर भी यूज होता है दिख लिया अब देखो होता क्या है कि जैसे अपन पैलेडियम कैल्सियम काबनेट लेंगे ना तो इसके उपर वैसे वो एक्टिव साइट्स होंगे मैटल के उपर ना तो पहले यह एस्टू अपना एड्जॉब होजाएगा और एड्जॉब होने के बाद यह दोनों एच कि इसे प्रोड़ मायगा हमारा शेश यह बन रहा कि लिल्एमसिस क्यों मनत रहा है क्योंकि हड्रोजन जो है वह सेव साइड करते हैं poison से मतलब क्या है कि जैसे nitrogen के lone pair है यह lone pair इस पर attack करेंगे यानि इस पर adsorption है ना यह lone pair उसका adsorption कम कर देगा यानि overall surface area कम हो जाएगा इसका मतलब है कि rate of reaction जो आगे hydrogenation होने वाली थी वो कम हो पहले ज्यादा surface area था ज्यादा है आगे भी reduction हो सकता था लेकिन आप क्यूनलीन डाल दिया पार्चल ही reduction होंगे पार्चल मलब अलकाइन अलकीन पर जाकर stop हो जाएगा इसलिए क्यूनलीन वगार डाला जाता है ठीक है यह तो हो गया पारी किसकी बात लिल्लाड की अगर हम बर्च रेड़क्शन का मेकेनिजम देखें तो बर्च में क्या होता है कि पहले तो sodium या lithium भी यूज़ कर सकते हुए active metal electron देगा ठीक है अब जब electron का attack करोगे तो दो option है देखो मैंने इस electron का attack किया पाइब और ब्रेक किया तो एक तो यह dot or negative जो है same side आ सकते हैं एक में dot or negative opposite side आ सकते हैं तो बताओ इन दोनों में से कौन stable है यह वाला dot and negative must be away from each other इसमें एक है ट्रांस भी बन रहा है बार्च यह बोलता है कि यह electronic repulsion कम होना चाहिए यह कम कब होगा जब यह same opposite side में रहेंगे अगर वो same side में रहते हैं तो this is electronic repulsion is more this means it is truss is sorry sis is unstable मला बर्च का पूरे का concept एक ही है कि यह dot or negative जो है यह एक दूसरे से कैसे होने चाहिए हमारे दूर होने चाहिए अब आगे कैसे mechanism होगा यह negative base c minus base है वो ammonia से h लेगा तो क्या बनेगा हमारे पास ही h बन गया फिर दूसरे electron का attack फिर से c minus बना फिर यह base बना और base ने ammonia से क्या लिया एक तो ultimately हमारा side part क्या बन गया साथ में soda माइड यानी na ns2 यह समझ में आया कि इसमें trans क्यों मन रहा है क्यों मन रहा है क्यों मन रहा है क्योंकि यह dot negative दूर होने चाहिए तो यह बर्च का mechanism लिख लो तो आपको cis-alkin मनाना हो तो हमारा lillard और अगर हमको trans-alkin मनाना हो तो हमारा बर्च रिड़क्शन दोनों ही बहुत important reaction है क्योंकि यह further reduction नहीं करते हैं इसी में अगर मैंने h2 nickel डाला होता ना भी इसी alkyne में S to nickel होगा डाला होता है क्या बंद सीधा alkyne मन जाता है मूआ क्योंकि अपना है पहले तुम्हारे जी क्लास होती थी न सुभे तो वही तो बोले थे बच्चे दो तिन किसाद दो बार आना पड़ता है उसलिए दो बार आना पड़ेगा तो भी इसम ब्रेक हो जाए इसलिए रखिये ताकि तुम दो बार नहीं आना पड़े लिग लिए सबने झाले नहीं हुआए तुम्हारे में कर दूmadे कर दूmadे कर दूmadे कर दूम्हारी आगे बढ़े अब ये बताओ ये जो टर्मिनल अलकाइन है न ये बर्च रेड़क्शन सो नहीं ये समझ में आ रहा है इसा क्यों वाइ टर्मिनल अलकाइन का मतलब क्या जब लास्ट में अलकाइन होगा जैसे प्रोपाइन है तो इसका ये SP हाइबरडाइस से ये हाइडोजन होगा और ये हाइडोजन कैसा हमारा ACID अब बताओ ACIDHIG हाइडोजन और ACTIV METAL की क्या रिक्शन होती है वो ह2 बनके इवाल हो जाएगा ना एस टु गैस इवाल हो जाएग तो बताओ कॉन सा अलकाइन है जो बर्स सो नहीं करेगा ले जैसे में आपको किह बोलूब कि हमारे पास दू ऐलकिन है एक तो है हमारे पास 3 हैं एक है हमारे पास वन है Denmark बताव इन दोनों में से किसका बर्ड रडिक्सन नहीं होगा नीचे वाले के निकली बर्ड रडांस- terms- अगर इलकाई से अलकाई नहीं बना अगर उपर वाले में मैं लिख दू। अंदरगो बड्स रेडक्शन तो आपको लिए टर्मिनल अलकाइन विल नॉट अंदरगो बड्स रेडक्शन विकास इंदरगो असेड बेस रीक्शन जैसे बता है एलकॉल में sodium metal डालते हैं तो स्टु गैस सीवाल हो जाती है water में डालते हैं तो गैस आज़ जाती है एसेडिक hydrogen होगा और active metal sodium होगा तो स्टु गैस आईगी कर दो कर दो लुझ। लिख लिया वाई और कोई अलकाइन बता सकते हो जो की बर्च रेटक्शन हो नहीं करेगा और कोई अलकाइन जो बर्च रेटक्शन हो नहीं करेगा इन दोनों के अलावा वन पेंटाइन हो सकता ना भाई वन पेंटाइन, वन हेपटाइन, वन ओक्टाइन क्यों भाई, वोलिंटर, समझेगा कभी कभी समय है न, ऐसा होता है कि सब चीजें ऑपोजिट होती है संडे को बता है क्या होगा संडे को यह हुआ कि साइकलिंग पर जाना था, ठीक है न तो सबसे पहले तो मेरी वाइफ भी साथ में चलती है, उसकी थोड़ी सी तवेद गरवड हो गई तो वहीं रुख गई घर पे फिर सामने साइकलिंग करने किया तो उचे तोड़ हाईवे सीधा था था, चारते होगता है न, डेढ़ गंटे तक चड़ाई होती है, तो डेढ़ गंटे तक जान निकलती है, तो पहले ती चड़ाई, फिर दूसरा क्या था, सामने की हवा, 14 किलो मेटर पार आर की, तो दो चीज ऑपोजिट और वाइफ की तवेद भी गरवड ती दिमांग वो भी था, ठीक है, तो तीन चीज आपोजिट चौथी चीज थी, धूप, थोड़ा लेट हो गया, तो इसके तेवर गरवड थी, मुझे लागा ठीक हो जाएगी, फिर चले, जाएंगे, तो हूँ इतनी तेज थी, कि यह ना, टेमपरचर तो 32 कुस था, लेकिन फिल्स लाइक 41 डिग्री सेंटी, तो आप है ना, पीछे स पानी की दो बॉटल लेके जाता हूँ, है ना, तो तो देड़ गंटे बाद वहाँ पे मिलता है मेरेको वो एक धावा है, वो टोल आता है ना, टोल, टोल पे धावा है, बागी तो पूरी फॉरेस्ट लेंड है, कुछ नहीं है बीजें पे, तो वो टोल में ना, वहाँ पा पांच चीज़ें उपसिट है, फिर जैसे ही उस धावे पे पहुंचे, पानी मिल गया, एक चीज़ अपने फेवर में आ गई, ठीक है ना, फिर डाउन हिल, दूसरा अपने फेवर में आ गया, फिर हवा भी फेवर करने लग गई, चौथा गर पे मैंने फोन किया, उसकी त पांच पा कौन सा रह गया, धूब, धूब कुछ नहीं हो, धूब तो ऐसी ही लिए, ठीक है, तो जीवन में होता है कई बार, कई बार ऐसा सब चीज़ें ऑपोजिट होने लगती है, और कई बार ऐसा समय आएगा कि सब चीज़ें आपके फेवर में आएगी, तो जब समय अच्छा नहीं हो न तुर आपना काम करते रहें, कई बार होता है, कई काम होते यह उते ही, लगता है यह हो जाना चाहिए, फो जाना चाहिए, मैंने देखा कई बार तीन चार घंडे का ऐसा टाइम आता है, कि सब प्रॉलम सोल हो जाती है, तो उस समय का वेट करना पड़े एक तो पेसेंस रखके बैड़ जाएं यह होता है आप करते रहो करते रहो करते रहो करते रहो समय आपके फिवर मा है गाई ठीक है यह लाइफ टाइम चलेगा इसा लिख लिए पूरा आगे बढ़ें अब आप यह बताओ जैसा हमारा एक्षन है ना लिनलाड एक और फेमस ए रोजनमोंड रेड़ेक्षन रोज एन मुझ्ड तो नाम हो गया मुझ्ड ने रोज दिया तो रोज एन मुझ्ड रोस तो यसा गलोर ना वेक रोज रेड पाव। वाइट का सुड़ी होता है वाइट भी होता है येलो भी होता है तो वो कलर के सापस है वो उसका मतलब भी चेंज होता है तुमको तो पता ही होगा किसी को आपने रेड रोज देते हैं उसका मतलब अलग होता है वाइट रोज मतलब पीस red मतलब love yellow मतलब friendship और कौन सा होता है black भी होता है black मतलब गुस्मन नहीं अच्छा ठीक है तो यहाँ वो सब नहीं हो रहा है रोज ओज नहीं देना है किसी को ठीक है ना जैसा हमारा lillard catalyst में क्या था palladium के साथ calcium carbonate था ना इसने barium sulfate डाला और इसमें भी अपन poison करते हैं quinoline वगरा से या trithal amine भी यूज करते हैं कई बार तो बदाओ इसमें कितने reduction होंगे एक बार reduction होगा या दो बार reduction होगा एक ही बार होगा ना और एक बार reduction हुआ तो क्या बना यह SCL और LDL बन गया कई जगे वो भी यूज करते हैं पिरिडीन यह सब बेस है यह सब क्या करते हैं इसको neutralize कर देता है SCL को दूसरा reducing agent होगा तो वो क्या करेगा यहाँ पर HH add करके आगे क्या बना देगा इसका alcohol यह रोजनमोंड नहीं बनाएगा वो आगे जाके यूज करेंगे तो आगे LDL को alcohol में बुदल जाएंगे तो रोजनमोंड कहां यूज हो रहे है acid halide to aldehyde यह LDL बनाने का one of the good method है यह दोनों आप याद रखो selective hydrogenation यह रोजनमोंड यहो यह रोजनमोंड escrथ लमड हो यह रोजनमोंड कहां इसका फरपरशन वहो rut extended है लिखे लिए सबने आप तो लिखे लिए होगा अभी वो मुके संभाणी के उनके बेटे की साधी हुईती है गेस्ट तेरांस के सब के गेस्ट को दो-दो क्रोट रुपे का वो घड़ी दी प्राइस पॉचिस दी सबको या मुझे भुके संभाणी के बात बहुत अच्छे लगती है वो घड़ा करता ना तो मुझा दिल खोल के करता पैसे दुनिया इंडिया बहुत लोगं के पास है ना ब्लैक मनी दो 90 परसंट ब्लैक मनी चलती है इंडिया में लेकिन जो सो वो करता है ना जवड़ास पूरे दुनिया को दिखाता है कि इंडिया क्या चीज है वो चीज बहुत अच्छे लगती है वह पूरे वर्ल्ड में एक दम न्यूस पहलती है ना कि वह इता बड़ा स्ट कर नाच रहे है ना वो बॉलिवड के स्टार दो पीछे वो वेटर का काम कर रहे है ना वो पूरी दुनिया को वह ना उनको सब को लाइन में खड़ा कर देता है और खर्चा उसन गया पांच जा क्रोड खर्च किये है ना तो अब आदमी यार देखो जिंदिकी में तो जीन हैं गरीब हैं ऐसी इमेज है ना बाहर दो इमेज है अपनी बहुत सारी डवलप कंट्री में वो इस टाइब की मेरिस देखते है ना लगता यार इंडिया में भी गजब है यार बस दुख एक ही बात कहा है अपने को नहीं मुला है तो कल ही मैं पूच रहा दा घर में बच् कि एक दिन उसका देखो इंडिशन आएगा मेरे पास बता रहा हूं मैं ठीक है ना पता नहीं मेरा मन कहता है रहा आना चाहिए लेकिन देखते हैं कब आत तुम बनाओ ज़ा रहा मैं यहां वाले सब को ले चलूँगा साथ में जो मल देगा ना फोटो किछ वारे में ध्यान रखेंगे कि एसके साथ फोटो वह मिली उसके साथ फोटो फिर रोज सोसल मेडिया बढलेंगे मैं एसे ठीक है ना मैं कैटरिना के एफ के साथ अब इसे एक बच्चन बगारे भी दिखेंगे बेक्ग्राउंड में यह समझ गया कैसे हो रहा है एसिड हलाइड में आपन यह कौन सी रेक्शन हो रही है रोजन मून रेडक्शन या लिनलाड रोजन मून रेडक्शन इसका नाम रेडक्शन क्यों है और आपने रोजन मून यह भी लिखा आप इन दोना में से कौन सा रोजन मून रेडक्शन है और कौन सा लिनलाड कैटलिस्ट है पहला वाला क्या होगा हमारा रोजन मून रेडक्शन दूसरा वाला क्या होगा हमारा लिनलाड कैटलिस्ट तो निल्लाड कैटलिक्स क्या करेगा निल्लाड क्या बनाता है सिस बनाता है कि ट्रांस बनाता है सिस बनाता है तीनों बड़ी इंपर्टन रेक्शन है लिल्लाड, बर्च और तीसरा क्या है बना रोजन मून रेक्शन आगे बड़े एक पिछली क्लास में रहे है selective hydrogenation आपको जाद है कि hydrogenation जब आपन करते हैं तो H2 is not a electrophile and not a nucleophile तो बताओ rate of hydrogenation किसकी जादा होगी जो stable होगा उसकी जादा है या unstable होगा उसकी जादा unstable इसमें तो कोई nucleophile बगरा नहीं है नुकलिफ स्टीन देखेंगे तो इसका मनलब बागी क्या हो रहा है यह hydrogen add हो रहा है जो unstable alkene होगा unstable alkene is more reactive toward hydrogenation जो अब मुझे बताओ कि इन दोनों alkene में से नीचे वाले alkin का reduction क्यों हो रहा है हाँ इस alkin के कितने alpha हैं बताओ 7 alpha इसके कितने alpha हैं इसके क्यों गिनिए इसके गिनिए नहीं यार इसके कितने हुए भाई चार तो कौन अंस्टेबल हुआ तो नीचे वाला मोर रेक्टीब हो गया ऐसे इसमें बताओ कौन सा उपर वाले कितने आलफां यह तीन और इसके कितने हैmos तीन तो पांच और छे है ना तो यह अनस्टेबल हुआ ना तो अनस्टेबल इस मोर रिएक्टिव समझे आप बाकी सब में क्या होता है मोर नुकलिफिलिक अलकीन इस मोर रिएक्टिव चाहे बियार टू डालो के मिद फोर डालो पर एसेड डालो सिर्फ हड्यजनेशन में है एस्ट्व इस नॉट एलेक्ट्रवाल नुकलिफाल तो अनस्टेबल अलकीन इस मोर रिएक्टिव यह अनि अगर सिस टू ब्यूतिन और ट्राश टू ब्यूतिन वह तो रेट अफ हीड्यजनेशन किसका जाधा हुआ है का नहीं किसमें प्राश डिल्षाओ किसका जुआ है अगर लिए्यनेशन वह तो रिए किसका जाधा किसका यह तोग्य है यह रिए था खालो वह नह तो झालो आप झाल झाल आगे बड़े आगे लगे लगावाद, जागे लगे वावाद, अगे बाद सी बन रहे हैं समझ में आ रहे हैं कैसे बन रहे हैं कोई कारे सेंटर बन रहे हैं यह यह एक चीज और एक्जामपल में यह बताओ थर्मडानेमिक स्टे और फ्यान कीजें ओरडर क्या होता है घर एलकाइन लंकल अलकीज आं अलकीज इन दृकीज इन यह होता ना ठीक है यानि यह एक्जुथमी एक्शंस होती है ना 받고 सबसे लोएस्ट अ occup कौन होगा यानि यहां से यहां आने में thermodynamic stability बढ़ रही है बताओ कम हो रही है thermodynamic stability increases यानि सबसे stable कौन हुआ बताओ आलकेन और मोर stable देन एलकेन तो नेचर में सबसे ज़ाद है कौन मिलेगा जो सबसे stable होगा तो कौन मिलता है अलकैन मिलता है न तब ही जो हम पेट्रोलेम इंडिस्ट्री क्रेकिंग करते हैं पेट्रोल डिजल सब उसे यूज करते हैं यह सबसे कम कौन मिलेगा अलकाइन तो अब अगर मैं आप आपको पूछूँ कि compare rate of hydrogenation आपको hydrogenation की rate compare गरनी है एना एलकेन का तो hydrogenation होगा नहीं क्योंकि अलड़ी saturated हो तो अगर मैं बूछाँ कि which is more reactive toward hydrogenation? एलकाइन ज्यादा reactive है या बढ़ाओ एलकेन ज्यादा reactive है? एलकाइन is more reactive than एलकेन toward hydrogenation क्योंकि जो unstable होगा वो ज्यादा reactive होगा अभी थोड़ी दे पहले मैंने एक्जामपल कर रहा है देखना हो उसमें एलकीन एलकाइन दोनों लगे हैं और अपने लिलनार डाला हो और सिर्फ एलकाइन के reduction किया तो एलकाइन is more reactive than एलकीन toward hydrogenation दूसरा यह मुझे बताओ अगर मैं यह पूच्छूँ कि rate of reaction toward HBR तो बताओ which is more reactive alkyne is more reactive और alkyne is more reactive toward electrophile toward HBR में लग तो बताओ इसका RDS क्या हो है एच प्रस का attack होगा और यह बनेगा हमारे पास विनाइल कार्बो के टैन है न और अगर हम एलकीन पर है एच प्लस का ब्रिजएड है न यह highly unstable है तो अब बताओ toward alkyne more reactive कौन हुआ toward HBR more reactive कौन हुआ alkyne is more reactive than alkyne तो जब हम HBR डालेंगे तो alkyne is more reactive than alkyne समझे आप ठीक है तो लिखो इसको जड़ा दो और तीसरा एक आपको point ध्यान रखना है अगर alkyne और alkyne conjugation में हो न और अगर इसमें HBR डाल दें अजब बताओ conjugation में इसका resonance किस तरफ होगा इसमें इसकी hybridization क्या है SP इसकी क्या है SP2 तो resonance ऐसे होगा न इस रिंग में कौन सा चार्ट आएगा बताओ इस काबन पर कौन सा साथ आएगा नेगेटिव यहां पर कौन सा आएगा पॉजिटिव तो अब electrophile कहां attack करेगा नेगेटिव पर attack करेगा न क्योंकि यह तो electrophilic atom बन गए अलकीन तो deactivate हो गया यह electron density कम हो गई तो अगर conjugation में चलेगे देन alkyne is more reactive than alkyne is more reactive than alkyne तुम यह थार्ड वाला केस समझ रहे हो यह special case हो गया है ना इसको चाहो तो exception की तरह याद रखो special case याद रखो exception है नहीं बस वो conjugation में होने से electron density इस पर आ गई ठीक है ना यह तीनों पॉइंट लिखा आप यह इस ते फेमस है क्योंकि इसमें SCL डालते हैं देख क्लोरोपीन बनता है इससे आगे पॉलीमर बनता है देखो मैंने यह बताया तुम्हें कि यह एलकाइन और एलकीन है resonance किस तरह होता है toward more electronegative element तो इसमें यह SP hybridized है ना और यह SP2 है तो हम resonance double bond, conjugation double bond है हम right में कर सकते हैं left में कर सकते हैं हम resonance इस तरह करेंगे हाँ इससे resonance करने से इस first वाले carbon पर कौन सा चार्ज आएगा negative आएगा है ना अब अगर मैं H-press का attack करने को बोलूं तो कहा attack होगा यहाँ होगा क्योंकि वो conjugation में होने से क्या हुआ कि इस पर तो electron density बढ़ गई इस पर कम हो गई यह तभी हो सकता है जब वो conjugation में हो otherwise alkene is more than alkyne क्योंकि वो अखवाई ना हुआ क्योंकि आएगा है जएगा है जब वो अगर को आएगाई बाद स्टोंकि वो आएगा है तीना example आउर लिख लिख लिया आपने English क्लास का टाइम हो रहा है ये वाले दोना example लिखके जाओगे या बिना लिखे जाओगे लिखके जाएंगे तो लिख लो फिर पिछी वाला ने लिखा ये वाला आप पहले ये लेख लो एक काम कुरो नहीं जिनका लेट हो रहा है न वो इसकी फोटो कैंसल हो न अरे मैं तो सचा है लेकर फास्ट हो जाएगा लेकिन काम तो सब्सक्राइब हो रहा है तो पहली बाल लिख रहे हो ना थीख है थोड़ा सा मला हमारे लिखने में थोड़ा सा लेट हो गया हम लिखने के अगली बद त्यार रहेंगे हैं साधी में खाना लगा रहता है विसे एक दम लिख लिए ठीक है तो बेंजीन में 3 मोल D2 और मैटल हाई टेंपरेशर प्रेसर करेंगे तो क्या होगा बेंजीन में आप वो आपने डिसक्स किया था था ना बेंजीन का रेडक्शन पूरा हो जाता है सब जगर D लग जाएगा अब नीचे वाले में समझ में आ रहा है कि अलकीन है और अलकाइन है तो किसका हाइड्रोजोनिशन पहले होगा बताओ अलकाइन का अलकाइन इसमोर रेक्टिव थन अलकीन तूवर्ड हाइड्रोजोनिशन इसका पाई बॉन्ड भी आएगा है यह राएगा है यह यह बना रखा है कि भाई सभी डी है ना सिस बनाने आपको डाउन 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 तब बनेगे ना सिस आई समर आज कितने वाज जाओगी घर? टेस्ट कब है? अटाइस जुलाई? और आज क्या तारीख है? तो याप उसमें एलकेन तो डाल देते हैं याप कम सकम एलकेन तो हो जाएगा एक बार हाँ अपडेट कब भी इसता है एलकेन डाल देते हैं उस ठीक है? आज इतना ही करते हैं फिर बागी एकजाम अगली बार कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट यार फिर यह रजाएंगे ने यार दोस्ट पाँच एग्जामपल बचेंगे रस तुम्हें क्लास में जाओ ठीक है दो बनेंगे वैसे यह कारे सेंटर हैं? सिस और ट्रांस अर डिफेंट ग्रूप यह कारे सेंटर है प्रोटेक्ट एक होगा? दो होगा? प्रोटेक्ट एक ही होगा एक कैसे होगा? एक आप यह मैंने तुमको एक elcine दिया यह elcine दिया अब मैंने बोला इसका तुम्हे उसका सिस-elcine बनाओ और किते बनाओगे? यह इत हीते बनाओगे? कि अगर ये ट्रांस है और इस सिस है तो हमारा जो एक प्रोड बना वो कैसा प्रोड बना बताओ काईरल और पीछे वाले एकजामपल में जो हमारा एक प्रोड बना तो कि ये भी सिस है ये भी सिस है जो एक प्रोड बना वो कैसा बना हमारा बताओ वो बना अकारल यह समझाना आ रहा है मैं यह समझाना चाहरा हूँ कि किसी भी एलकाइन का हाइड़िजोनेशन करोगे सिन एडिशन करोगे तो एक ही प्रोट बनेगा इसको लिख लो कहां पर छे वलिंसी अच्छा एक कावन कम होगी आपने बना अधारा जैसे इसमें भी पूछू तो फोर्त में कितने प्रोट बन रहा है ता आंसर क्या होगा एक लिख लिया सिस टांस में किसको प्रोरिर्टी देंगे सिस इस गिवन प्रोरिर्टी ओवर ट्रांस आर इस गिवन प्रोरिर्टी ओवर एस इस गिवन प्रोरिर्टी ओवर जट on the basis of alphabetic sequence जब R-S configuration निकालने होंगे न किसी कारे सेंटर के हो सकता है ऐसा भी सकता है एक R लगाओ, एक S लगाओ, एक E लगाओ, एक Z लगाओ alphabetic के according preference दो होंगा बना ले थर्ड फोर्थ अIOुफ़े था,abyte करा ले सेंटर हो ले ले थी कि पांटर दमांटर कि अवाओ, लेक ACण़ा कमसे लेजे stret। व invasive Elev, ले खे बेक Правी स को टी होंगा होंगीände होतगी आवाओ। प्रडम की आविश्माझ लेwerk हो लेगाओ एक सवाफल तर चीजेसे worse जनिवेरist हो गया कि फिफ शिक्स लिगो कि यह एडवांस का कुशन है या तो सिख्स यह सेवन दोने में से एक सवाल आये था कि अ रश्समान दोने में से लिगोाई कि यह की इता है कि अ दो आये वह एड़ को ऐना Że। स्वाशन hunters झाल झाल क्याजियो, सासंक सेवन एट लिखो यह अलकीन तो ऐसे लिख दिया, अलकीन में तो कोई चेंज नहीं होगा नहीं, यहां पे एच आएगा बस अरे इसमें अलकीन होना चीए ना यह कारवन जाद हो रहा है आप सही है ना इसमें भी कितने प्रट बनेंगे, यह की बनेगा बस आप आर यह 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 यGH कि दिख लिए दोनों कि महाराष्ट में केस हुआ प्रिति राज एक आईएस ऑफिसर का बहुत लाइम लेट पेस चला दिखा तुमने एक आईएस ऑफिसर है क्या नाम इसका पूजा खेड़कर ऐसा कुछ है तो उसने क्या कि एक तो उसका वहां लाइम लेट में कैसे आई कि उसका बॉस था ना ट्रेनी चल लिए पहले इनको डिप्टी केलेक्टर लगाना वह बहार गया था तो उसने उसका ऑफिस खाली कर रहा है खुद बेढ़ गी महां जाके ठीक फिर उसके पास और डी कार थी उसने जो उसके पीछे लिखा दिया आई एस या कलेक्टर दिखा दिया और वो जो लाइट होती है ना कलेक्टर को मिलती है अज का देशायद मोदी जी ने बेहन कर दिया चार-पास साल पहले अज को मंत्र को मेंगे है इनन पर एंचायद और मंत्र को पर बाइन किया और वो उसका अपने प्राइवेट गार्टी को गौर्मेंट के गा और प्रिखाや ऐसा उसने फिर उसकी मदर ने भी थोड़ा बहुत दो चार वो कर दिया कोई लैंड थी उस पर कब्जा कुछ कर लिया था उन्होंने है और वा रिवालवर लेकर पहुंच गई वो ऐसा करके तो उस पर नहीं है इन्वेस्टिकेजन चालू था है और व इससे नहीं सब्सक्राइन के जिसे सुवर्णी पस्तोना टूर्द कुछ दो बजीता होगया है उतम देग कि इंद्बैंट डूरे तो इसक्श समय कुछ ऑन में कर दिया हो सब्स्स करा आप अब पकड़ को कि अधिकारी कि भी भी लाइम लीड में आना चाहता है प्लेटा है कि नो कभी तुमने संफ रहे और पॉर्टो डाला एक मैं सिर्जेलैंड गूम रहा हूं कभी भी देखना नहीं मिलेगा कोई भी पॉलिकशन का मिलनी मिलेगा ऐसा मिलेगा क भाई हम दोरे पे गए तो दोरे पे एक गंटे मिटिंग किया बागी तेस गंटे क्या किया तुमने वो नहीं बताते हैं क्या यह जैसे पबलिक को दिख गया और यार फाई देखेंगे तब रिक्रेसे क्रेंगेक रेंगे घंट चुराइत करने उसका हो प्रषिश जा कि कि दो लोगोग का को कर सकते रहें सबस्क्राइल कि दो नमर का दो पैसा होता है न उसका क्या होता है उस पैसे का क्या होता है तुमने खुब दो नमर का पैसा एकटा कर लिया एक रूम बर के मालो अब तुम उस पैसे का क्या करोगे बताओ क्या करोगे पहला काम तो यह करोगे कि तुम निए वो भी दो नमर का प्रगाए नगर तुमने दो नमर का कमरा बरवा पैसा है उसमें से दो बोरी बर्गे पैसे सोना खरी लिया तो ठीक है उस कमरे में इतना साथ गौल्ड रख दिया तो पैंटिंग खरी लो स्विस बैंक में कोई कैस्परी जमा होता है कि बोरे बर के वाँ पहुंच गए एरपोर्ट पर गया में जा रहा हूं लेगे उससे क्या हाता है उस दो नमर के पैसे से प्रॉपर्टी पर्चेज होती है तुम प्रॉपर्टी खरीदने जाओगे तुमने लेंड खरीदी इंडिया में तो ब्लैक एकोनोमी ने पूरी तो लेंड एक क्रोड की है तो दस लाग रुपी लेगा तुमसे रिजिस्ट्री के 90 लेगा इस तरीके से पैसा पूरा पूरा प्रॉपर्टी में चला जाता है इसलिए लेंड की वेल्यू इंडिया में बहुत बढ़ी जी है क्योंकि वो सब पैसा मां श्टक हो रहता है और तुमारे पास एक फाइल आ जाएगी कि मेरी ये लेंड है फिर तुम क्या करोगे पर फाइल में इन्मिस्टेगेशन हो जाएग फिर वो कई फाइल मन जाएगी अगर तुम बड़े पावर्फुल नहीं बहुत सारी चालने बन गई फिर एक दिन ओड लेज होगी फिर नेक्स जनरेशन में जाएगी फिर नेक्स जनरेशन वाला सोचेगा है पापा ने जादा कुछ किया नहीं मैं करता हूं उसको सही फिर वो उसको बेचेगा अल्टिमेटली पैसा दो है ना ब्लेक का उब्भोग नहीं होगा तुम गाड़ी नहीं करी सकते है उसका यूज नहीं हो पाएगा इन दो अब टाना पड़ता होगा दो प्रसेंट रही थो आपकी वर्त बनेंगी एकरोम बनेगी डोलिद'a पैसे प्रश पीर गाह में जो किसान है वह हैं यह पूरे दुन बहुत सारे जमीन है पैसे वाले हैं तो दो एक नमर का पैसा होता है न वह उब्बोग होता है अराम से 37 सो पाओगे बैंक में रख पाओगे स्टॉक में लगा पाओगे गोर्ड खरीद पाओगे हर जो चाओ कर पाओगे फॉरें जा पाओगे है ना गुमने जाओ यह जाओ कहीं जाओ पैसा आप फाइब स्टा उटल पहुंच गे दो दिन ठेहरें दो लाग रुप है कि बोरे बर के यह लो दो लाग कि यह लो या वाद चले गए स्विर्जलेंड में उसने मुला कि इतने युरो मेरे प पैसे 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 होता है दस लाग रुपे चेक से दिया दस लाग रुपे अगे बड़े जिसा हम टेक्स में आये इंकम इंकम टेक्स ऑफिसेज वगरा में इंकम टेक्स की रेड़ भी एक दुबार फिर जाकर समझ में आया है कि यार वो एक नंबर का काम कितना सही होता है आप और बीगे टीचर आप बच्छों को सिखाते हो इतिकल रहो है ना आप खुद तो भारी करेशन कर रहे हो और आप ब मतलब 140 क्रोड में से 2.8 क्रोड इंकम टेक्स जमा करते हैं उसमें से टेक्स बढ़ने वाले लोग तो 50-60 लाग ही हैं मतलब हमारा देश देव कितना महान है समझे हो कि 100 में से 2 ही इमानदार हैं यहां पर 98 तो भाईदा बहुत खतरना काम है और वो इतना भैंकर कल्चर बनावाए अपने यहां कि नॉर्मल है एकदम यह होता ने एक तो होता है कि पूरे महले में यह आदमी गरबढ़े पता चले कि डूढ़ना पड़ता है कि यह इ आईएस होने वाला है ना तो उसने व इसी बातचीद हुई तो उसने बोला तो ने आगे वैंगा अची बात है बधी बात है तो उसका क्या होता है वह सिस्टम में तो बहुत जादा क्रीस आप करेके होते हैं एक एक अव क ऱिता है कि मैं मैं पूर सुपे अन् आदागियह सारे SHO को बोलूँ रोज 5-5 लाग महीने के लिएक आना मेरे पास तो SHO और जो ब्लेक मिल जो दो नमर का काम करें उनको पकड़ेंगे इस्पेक्टर है, इल्टिमेटली मैं एक्स्टाइट करूँगा पैसा, तो मेरे को महीने के 50 लाग रुपे चाहिए तो सारे आफिसर लग जाएंगे, एस्पी साब को 50 लाग देने हैं एक ये करप्सन, सेकंड करप्सन क्या होता है? सिस्टम बना हुआ है, कि हर प्ली स्टेशन में कुछ पैसा जाता है, एक एक लाग रुपे जाता है सिस्टम बना हुआ है, तो 10 लाग रुपे मेरे फिक्स आएंगे, चाहिए आप हो या नहीं हो तो मेरे को 10 लाग रुपे लाके दिये जाने है, तो दो टाइप के करप्सन है तो अगर आप इस दोनों में फिट होते हो, तो ठीक है तो फिर तीसरा ये है कि आपको बाइपास कर दिया जाएगा कि वह यह साब तो लेते नहीं है, तो साब को छोड़ दो, तो आपके साथ बाइपास होगा तो तीन चांस है, अब तीनों मज़ तुम देख लो, उसको ये डर था कि यार मैं इमांदार रहूंगा, तो कुछ गरबट नहीं होगी, इमांदार रहेंगे तो तुमको डिपार्मेंट में लोग भूल जाएंगे, सब को पता होगा कि इसके साथ कुछ नहीं करना है, ये आदमी इमांदार है, उससे दूर रहते हैं इमांदार से सब, करप्सन लसी दो ही दो जानी होती है, हँ मेर जैसे हई और तो तुम्हारे जैसे हाइप रॉफाइल महंती बच्म को करप्सन नहीं करना चीर, मीडियो-मीडियो आद्मी करें रहें तो तुम भी उनके सी होगए तो तुम बें सबनों में क्या फारक है, तो तुम बहूत पैस fell onले ल गोल्ड में सब नेट वर्थ होने चाहिए समझे चलो फिर इतना ही करते हैं तो अब एक प्लास और करेंगे लकीन की वो सारी रेक्षन को कंपाइल करते हैं प्रैक्टिस करने है तो अगली बार वो करेंगे प्रैक्टिस ग scripture बांचे प्रशारी झाइल इतना ही सिर्ट इतना ही करेंगे बार वो कि वोल्ड पर वो तो, इतना ही वोल्ड मेंसे बार जरिए स्वचिक्षिए जगारा ओर्वाराशाज स्वड़ सेघ्यर वोल्ड भी मेंसा प्रबरा प्राशारी अगलिए, उब पना प्लादाना ही ले झाल कि अजये दोड़刺 उल में चछिए दोंग। झाल झाल झाल